Welcome to SAVERA classes. In this video we will discuss about class eleventh math N C E R T chapter number one sets one point three introduction. चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है subsets. Subset क्या होता है? A set A is said to be subset of a set B if every element of A is also an element of B. Subset तब बोलेंगे जैसे कोई set A है, set B के सारे एलिमेंट A में होंगे तो बोलेंगे कि every element of A is a element of B, इसे बोलते हैं subset. For example set A जो मेरा है one two three and set B है one two three four five. अब यहाँ देखिए कि set A one two three, जो वन टू थ्री एलिमेंट है set A का वो बी में प्रेजेंट है। तो यहाँ क्या बोल रहा है, if every element of A is also an element of B, तो उसे बोलेंगे कि ए क्या है, subset है बी का। तो ए के सारे एलिमेंट बी में है तो इसलिए ए जो है बी का subset है। तो लिखेंगे A is a subset of B। और मैथमेटिकली इसे हम रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे, ये मेरा subset है, ठीक है। ये एक्सटेंड करता है, इसका मीनिंग क्या है, इसे बोलते हैं is a subset of, is a subset of. इसे रीड करते हैं, इसे रीड कैसे करते हैं, is a subset of. For example अगर कोई set सी है, set सी मान लीजिए सेवन एट है, तो set सी set बी का एलिमेंट है नहीं, तो क्या बोलेंगे set, जैसे जैसे एलिमेंट था क्या लिखते हैं इसको, A is a subset of B. ये किसके लिए था, इसके लिए था। इसमें क्या होगा, A not subset of B, ठीक, ए नहीं सॉरी सी है, क्या है, सी है। तो रीड कैसे करेंगे, C is not a subset of B. Clear है? एक और देखते हैं, चलिए डी ले लीजिए। डी ऐसा लीजिए कि बी में क्या है, वन है, तो डी में हमने एक वन ले लिया और अगर सिक्स ले लिया। अब यहाँ देखिए वन डी में भी है, वन बी में भी है, लेकिन जो सिक्स है वो केवल डी में है, बी में नहीं है। तो क्या बोलेंगे, D is not a subset of B, D is not a subset of B. उम्मीद करते हैं आपको subset क्या होता है समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं कुछ की पॉइंट्स। क्या देखते हैं? की पॉइंट्स। इस की पॉइंट्स में हम देखेंगे इसके डिटेल बारे में। मेरा फर्स्ट की पॉइंट है, एग्जाम्पल वही है मेरा, ए जो set है वन टू थ्री एलिमेंट है, बी है one two three four five. तो बोलेंगे A is a subset of B if, कब होगा ये, जब ए एलिमेंट होगा ए का, ए मीन्स वन मान लीजिए यहाँ पर, सुपर एक जगह वन ले लीजिए आप, वन जो एलिमेंट होगा ए का, ठीक, और वन जो होगा एलिमेंट होगा बी का। इसको ऐसे लिख सकते हैं वन एलिमेंट ऑफ बी। इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है implies, I M P L I E S, implies, ठीक। और ये तो पता है आपको इसका मीनिंग क्या होता है, ये एप्सिलॉन बिलोंग्स टू, इसे हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था। तो वही बोल रहा है, पहला की पॉइंट है कि ए subset बी subset का कब होगा, A is a subset of B if one belongs to A and one belongs to B, ठीक है। इसे रीड कैसे करेंगे, इस टर्म को रीड कैसे करेंगे, A is a subset of B, A is a subset of B if one is an element of A implies that one is also an element B. Clear है? अब चलते हैं सेकंड पॉइंट पर अपने। नेक्स्ट पॉइंट है A is a subset of B and B is a subset of A. A जो है subset है B का और B है subset A का। इसका मीनिंग क्या होता है, ये टू वे इम्प्लीकेशन बोलते हैं इसे। इसका मीनिंग होता है if and ओनली if, या इसको ऐसे ही बोलते हैं I double F, if. ठीक, इसे लिखते हैं mathematically A equal to B, means A is a subset of B and B is a subset of A। इसका होने का मतलब क्या है कि दोनों set क्या है, इक्वल है। ठीक है, both A and B are equal या सेम sets. क्लियर है। अब थर्ड मेरा है every set is a subset of itself. इसका मीनिंग क्या हुआ, कोई भी set हो वो खुद से खुद में अपने आप subset है। जैसे फोर set ए हमने लिया था, set ए खुद के लिए subset है, set बी खुद में किसके लिए subset है, बी के लिए subset है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर, empty set, empty set या नल set subset होता है एवरी set का। किसी भी set का कोई भी set हो तो उसका क्या होगा, ये सपोज ए जो है set वन टू थ्री था, ठीक है, तो जो empty set होगा दिखाते हैं इसको फाइव से, ये क्या है, ये subset है किसका, ए का। कोई और set हो मीन्स कोई भी set हो, एवरी set के लिए, एवरी set सभी set के लिए empty set क्या होता है, subset होता है। set कुछ भी हो, एक से एलिमेंट हो, दो हो, दस हो, कुछ भी हो, सबके लिए क्या होगा, सेम होगा। चलते हैं फिफ्थ पर। नेक्स्ट है if A is a subset of B, A जो है बी का subset है, and A not equal to B, means A और बी दोनों इक्वल set नहीं है, then A is called a proper subset of B, तो ए को बोलेंगे प्रॉपर subset ऑफ बी और B is called superset of A, और बी को बोलेंगे superset. जब ए subset होगा बी का और दोनों बराबर नहीं होगा तो जो ए है, जो subset है, इसे बोलेंगे प्रॉपर subset और जो बी है उसे बोलेंगे हम superset. फॉर एग्जाम्पल हमने वही एग्जाम्पल लेना one two three and B ने क्या लिया था one two three four five, तो A is a A is a क्या है, proper subset of B and B is a superset of A. समझ में आ रहा है, क्लियर है। अब चलते हैं लास्ट पॉइंट।
बोल रहा है ये कोई set ए है जिसमें ओनली वन एलिमेंट है, केवल एक एलिमेंट है, तो उसे बोलते हैं singleton set. सपोज that कोई सी set है, एलिमेंट उसमें केवल वो एक है, तो क्या ये सिंगल set हुआ। डी हुआ, इसमें एलिमेंट कोई एक है सेवन, तो क्या हुआ, सिंगलटन हुआ। ई कोई set है जिसमें एक ए है, तो क्या हुआ, सिंगल singleton set हुआ। मीन्स जिसमें केवल वन एलिमेंट होगा उसे बोलते हैं singleton set. हमारा नेक्स्ट टॉपिक है subset of set of real number. Real number का क्या करना है, हमें subset देखना है। हमने पहले जो वन पॉइंट वन introduction था उसमें हमने नंबर सिस्टम के बारे में जिक्र किया था, नेचुरल नंबर क्या होता है, होल नंबर क्या होता है, रेशनल क्या होता है, तो उसी का यहाँ पर यूज करेंगे हम। आपको अगर थोड़ा भी डाउट है तो वन पॉइंट वन introduction का आप वीडियो जाकर देखिएगा, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो मैं आज अभी बस संक्षेप में बता रहा हूँ क्या होता है। क्विक देखते हैं हम लोग, रिवीजन करते हैं। एन क्या होता है, set of natural number one two three four. W क्या होता है, set of whole number zero one two three four. Z क्या होता है, set ऑफ इंटीजर्स जिसमें निगेटिव, जीरो और पॉजिटिव तीनों नंबर होते हैं। क्यू क्या होता है, रेशनल नंबर, जिसको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, जहां पी और क्यू क्या होता है, इंटीजर होता है, और Q can not be equal to zero होता है। टी टी क्या होता है, the set of irrational number. T belongs to real number होता है और not belongs to rational number होता है। आर क्या है, set of real number. Real number क्या होता है, वैसा नंबर जिसको हम नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर सके। तो इसी का रिलेशन हमें देखना है क्या होता है। चलिए देखते हैं आगे। रिलेशन अमॉन्ग्स these subsets, ये जो subsets है ऊपर, इसमें रिलेशन क्या है, तो नेचुरल नंबर किसका subset है, होल नंबर का। नेचुरल नंबर में सभी नंबर आते हैं होल नंबर के, एक्स्ट्रा जीरो इसमें होता है। और होल नंबर किसका subset होता है बताइए, इंटीजर का होता है। और इंटीजर किसका subset होता है, एनी गेस बोलिए। यस, रेशनल नंबर का। और रेशनल नंबर किसका होता है subset, रियल नंबर का।
तो ये इसका रिलेशन है subset में, ठीक है। इसके अलावा बच गया क्या, इरेशनल नंबर, वो किसका होता है subset होता है रेशनल नंबर का, क्योंकि वो रेस्ट जो रेशनल नंबर होता है रेशनल का subset नहीं होता है, किसका होगा, रियल नंबर का होता है, ठीक है। जैसे नेचुरल नंबर है, ये subset होगा इरेशनल का नहीं, क्लियर है। तो ये जो रिलेशन है आपका, ये क्या है, subset of set of a real number. उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। अब चलते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक पर, interval as subsets of real number. हम क्या देखना है, इंटरवल देखना है रियल नंबर के subset के रूप में, ठीक है। इंटरवल दो तरह का होता है, एक होता है openinterval, एक होता है closeinterval. Clear है। सपोज that ए मान let A B क्या है, belongs to R, real number से, and A is less than B. A और बी दो कोई नंबर है जो रियल नंबर से बिलोंग करता है, और ए जो है छोटा है बी से, ठीक है। तो इसको देखकर हमें इंटरवल क्या करना है, देखना है। तो ओपन में क्या होता है कि जो दो पॉइंट है, ये इस दो पॉइंट को काउंट नहीं करते, मीन्स जो एंड पॉइंट है एंड पॉइंट को काउंट नहीं करते। सपोज ऐसे ऐसे लिखेंगे A x, A is less than x, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि ए और बी ये दो एंड पॉइंट है और ये इसमें कंटेन नहीं करते हैं, इसमें काउंट नहीं किया जाता है। उसी तरह closeinterval में क्या होता है, A equal to less than equal to B होता है। इसमें क्या होता है, एंड पॉइंट को काउंट किया जाता है। तो openinterval में एंड पॉइंट को काउंट नहीं करते हैं, ठीक, मतलब कि एंड पॉइंट कंटेन नहीं करता है। और closeinterval में क्या होता है, एंड पॉइंट कंटेन करता है, ठीक है। तो वही हुआ, the interval which does not contain end points, end point जो कंटेन नहीं करता है उसे बोलते हैं openinterval. जैसे for example A equal to one रख लीजिए और बी इक्वल टू रख लीजिए फाइव, ठीक है। तो क्या होगा मैं इंटरवल, तो इसमें क्या है, वन और फाइव एक्स में इंक्लूड नहीं है। ठीक है, वन और फाइव को छोड़कर वन से बड़ा नंबर और फाइव से छोटा number, greater than one and less than five को इंक्लूड किया गया, लेकिन वन एंड फाइव क्या है, इंक्लूडेड नहीं है। ठीक है, इसी को बोलते हैं openinterval. इसको डिनोट करते हैं वन कॉमा फाइव और स्मॉल ब्रैकेट या one comma five big open bracket. Clear है? कैसे करते हैं इसे? इसका मीनिंग क्या होता है कि इसमें इंक्लूड नहीं है वन और फाइव। ठीक, नेक्स्ट है मेरा closeinterval. इसमें क्या होता है, the interval which contain end point is called closeinterval. इसमें क्या होता है कि एंड पॉइंट को हम लोग कंटेन करते हैं। तो वही मेरा example A equal to one, B equal to five, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर वन वन और फाइव क्या है इसमें इंक्लूड है, इक्वल टू साइन है, क्या मतलब कि ये इंक्लूड है, तो इसको बोलते हैं closeinterval. इसको डिनोट कैसे करते हैं, वन कॉमा फाइव। क्लियर है? डिफरेंस क्लियर है? ओपन में क्या होता है कि एंड पॉइंट को हम इंक्लूड नहीं करते हैं, closeinterval में क्या होता है, एंड पॉइंट को हम इंक्लूड करते हैं। चलिए, इसमें इंटरवल चार होते हैं, इसी दो के कॉम्बिनेशन से, ओपन और क्लोज कॉम्बिनेशन से हमने चार इंटरवल देखना है कौन कौन होते हैं। ठीक है, पहला मेरा है ए बी, ये क्या है, openinterval है, क्यों, और स्मॉल ब्रैकेट लगा हुआ है। और एक्स लाइज कहाँ से कर रहा है, ए और बी के बीच में लाइज कर रहा है। ठीक, और ए और बी क्या है, एक्सक्लूडेड है, इंक्लूड नहीं किया गया है। अब समझने के लिए इजी वे में ए इक्वल टू वन और बी इक्वल टू हमने फाइव लिया था। ठीक है, तो मेरा नंबर क्या हो गया, नंबर जो x का वैल्यू है वन और फाइव के बीच में लाइज कर रहा है, और वन और फाइव क्या है, इंक्लूडेड नहीं है। ठीक है, तो इसको अगर दिखाना हो नंबर लाइन पर, इसको दिखाना हो मैं नंबर लाइन पर, ठीक है, ये मेरा नंबर लाइन है, zero one two three four five, तो ये मेरा वन है और मेरा फाइव है, और वन इंक्लूड नहीं है और फाइव इंक्लूड नहीं है, तो जो इंक्लूड नहीं होता है वहाँ पर ऐसे सर्कल बनाते हैं और इस जो अंदर का लाइन इसको डार्क कर देते हैं। ठीक है, तो इसका मीनिंग क्या है, कि वन और फाइव इंक्लूड नहीं है। अब चलते हैं सेकंड। सेकंड केस क्या है, closeinterval का, ए कॉमा बी एक such that a greater than equal to आ गया ये वही example, a equal to one b equal to five, तो क्या हो जाएगा, ए ए वन और फाइव के बीच में लाइज कर रहा है और इक्वल भी है, मीन्स इसमें एंड पॉइंट को काउंट किया जा रहा है। जब एंड पॉइंट काउंट हो रहा है तो इसे कैसे दिखाएंगे नंबर लाइन पर, ये रहा नंबर लाइन मेरा zero one two three four five. जब एंड पॉइंट को काउंट करते हैं तो उसको हम डार्क सर्कल बनाते हैं। क्या बनाते हैं, डार्क सर्कल। और जो बीच में पॉइंट लाइज कर रहा है उस पर डार्क कर देते हैं। यहाँ देखिए इंक्लूड नहीं था तो सर्कल डार्क नहीं था, हॉलो सर्कल था। यहाँ मैंने क्या कर दिया, डार्क कर दिया। तो ये पहचान है, अगर डार्क सर्कल है मीन्स वो पॉइंट काउंट किया जा रहा है, और जो पॉइंट काउंट हो रहा है तो क्या कहलाएगा, closeinterval. जब पॉइंट काउंट नहीं हो रहा है तो क्या बुलाएगा, openinterval. ठीक है, अब थर्ड देखते हैं। थर्ड क्या है, एक कॉम्बिनेशन है, एक है openinterval और एक है closeinterval. ठीक है, तो ओपन है तो ओपन में क्या होगा, इक्वल टू का साइन नहीं होगा, और क्लोज में इक्वल टू का साइन होगा। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए sorry one sign equal to sign यहाँ पर लगेगा। ठीक, अब इसे दिखाना हमें नंबर लाइन पर, तो क्या करेंगे, zero one two three four five, one पर क्या है, openinterval, means one पर क्या होगा, इस तरह से करेंगे, और फाइव क्या है, इंक्लूडेड है, फाइव क्या है, इंक्लूडेड है, तो यहाँ बनाएंगे डार्क सर्कल और इसे हम डार्क कर देंगे। तो इस तरह से हम नंबर लाइन पर ओपन सर्कल, openinterval और closeinterval को ड्रॉ कर सकते हैं। लास्ट बच गया इसे कॉम्बिनेशन, पहले आएगा closeinterval फिर आएगा openinterval. ठीक है, सॉरी दिख नहीं रहा था आपको, फिर मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। इसमें क्या है, openinterval, यहाँ क्या है, closeinterval. तो ओपन में क्या होगा, खुला रहेगा, और क्लोज में क्या होगा, डार्क सर्कल रहेगा। ठीक है, अब लास्ट है, ए जो है closeinterval है, बी क्या है, openinterval है। तो जब closeinterval होता है तो क्या साइन होता है, इक्वल टू का होता है। अच्छा, ओपन होता है तो साइन क्या होता है, इक्वल टू साइन नहीं होता है। एग्जाम्पल मेरा क्या था, वन और फाइव लिया था हमने। नंबर लाइन पर ड्रॉ करना हो तो क्या करेंगे, zero one two three four five. अब देखिए कहाँ पर है closeinterval, ए पर है, वन पर है, तो वन को क्या करेंगे हम, डार्क कर देंगे और यहाँ पर ये डार्क नहीं करेंगे। ठीक है, तो इस तरह से हम इंटरवल को नंबर लाइन के द्वारा ड्रॉ करके दिखा सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट है power set. The collection of all subset of A a set is called the power set of A. Means जो भी मेरा set होगा उसके जितने भी कलेक्शन होंगे subset के उसे बोलेंगे powerset. इसको डिनोट करते हैं, it is denoted by P of A। ठीक, सपोज that ए आपका एलिमेंट है, कोई एक set है वन और टू जिसमें दो एलिमेंट है वन एंड टू। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं कि in power set A every element is a set, every element is a set. Power set में क्या होता है, एवरी जो एलिमेंट होता है वो क्या होता है, set होता है। तो एवरी एलिमेंट क्या होगा, सबसे पहले तो फाइव होगा, empty set. empty set क्या है, empty set is a subset of any set, हमने पढ़ा था, तो empty set आ गया। उसके बाद क्या आएगा, वन, क्योंकि every element is a set. Power set में क्या होता है, एवरी एलिमेंट क्या होता है, set होता है। तो एलिमेंट वन क्या है, set हो गया। एलिमेंट टू क्या हो गया, set हो गया। अब फिर एलिमेंट वन कॉमा टू क्या हो गया, set हो गया। ठीक है, इसी को बोलते हैं powerset. इसी को बोलते हैं हम क्या बोलते हैं, powerset. इसी बोलते हैं the collection of all subset. जो भी subset है उसका कलेक्शन कर दिए उसे बोलते हैं powerset. ठीक, और powerset में क्या होता है, एवरी एलिमेंट जो होता है वो set होता है। ठीक, अब कोई पूछे कि powerset को निकालेंगे कैसे, पावर जो set होता है इसे निकालेंगे कैसे, फॉर्मूला क्या होगा इसका, तो फॉर्मूला होता है n power set equal to two के पावर एम। अब इसमें एम क्या है, where m is a number of element element of set A. Short में लिख सकते हैं इसे n for number of element of set A. अब देखिए यहाँ पर मेरा एग्जांपल क्या था, वन टू, तो इस set ए में देखेंगे वन टू, तो एम कितना हो गया, टू, एम टू हो गया। और फॉर्मूला मेरा क्या होता है, N P of A two के पावर एम, तो टू के पावर टू क्या होगा, फोर। तो कितने होंगे powerset, फोर होंगे। देखिए यहाँ पर वन टू थ्री फोर। तो हम निकाल सकते हैं। अगर सपोज that कोई एग्जांपल ले, बी सेट कोई है one two three, one two three, तो इसमें कितने powerset होंगे, एम इक्वल टू क्या हो गया, थ्री। फॉर्मूला क्या होता है powerset का, P of sorry N of power set क्या होता है, टू के पावर एम, टू के पावर थ्री मीन्स एट होंगे इसमें। अब आपका ये होमवर्क है कि आप ये बताएंगे देखकर कि कौन कौन से इसके powerset होंगे। उम्मीद करते हैं समझ आया होगा आपको। चलते हैं आगे, universalset. अब देखिए क्या होता है, in a particular context biggest possible set is called universal set. कोई भी पर्टिकुलर कंटेक्स्ट में बात करेंगे हम तो उसमें जो बिगेस्ट पॉसिबल सेट होगा वो क्या होगा, universalset होगा। सपोज that मेरा कंटेक्स्ट क्या है, नेचुरल नंबर। अगर हम बात करें नेचुरल नंबर का तो इसका universalset क्या होगा, इससे बड़ा क्या है, इंटीजर्स है, ठीक है। तो इसके universalset क्या होगा, इंटीजर्स होगा। या और बड़ा ले, सबसे बड़ा, तो क्या होता है, रियल नंबर, रियल नंबर। तो बिगेस्ट पॉसिबल सेट क्या है, universalset है। तो नेचुरल नंबर का बिगेस्ट पॉसिबल सेट क्या होगा, रियल नंबर। तो रियल नंबर क्या हो गया, universalset हो गया। अगर कोई पूछे आपसे कि ह्यूमन पॉपुलेशन को स्टडी करना है, ह्यूमन पॉपुलेशन को आपको क्या करना है, स्टडी करना है, तो इसका universalset क्या होगा, सोचिए क्या होगा। तो क्या होगा, जितने भी लोग रहते हैं कहाँ पर, वर्ल्ड में, all the people in the world. तो ह्यूमन पॉपुलेशन का स्टडी करना है तो इसका बिगेस्ट सेट क्या होगा, बिगेस्ट पॉसिबल सेट क्या होगा, वह जितने पूरे वर्ल्ड में पीपल रहते हैं उनका कलेक्शन, उसे बोलेंगे universalset. सबको काउंट कर लेंगे तो मेरा क्या हो जाएगा, universalset हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको ये चैप्टर का इंट्रोडक्शन अच्छा लगा होगा। कोई क्यूरी होगी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं इस कंसेप्ट के बारे में, पूरे वन पॉइंट थ्री introduction के बारे में। अगर आपने मेरे पहले वीडियो नहीं देखे हैं, one point one introduction, one point two introduction, one point one solution, one point two solution, तो मैं उसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप उसे देख लीजिएगा।
वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.